दोस्तों, मैं Fighter देख के और Fighter के बारे में एक ही बात बोलना चाहूँगा, आप इसको जितना हो सके, जितना बड़ा स्क्रीन हो सके उतना बड़ा स्क्रीन में देखो, चाहे तो आई मैक्स में देखो, आईनॉक्स में देखो, पीवीआर में देखो, जितना बड़ा स्क्रीन हो सके उस बड़ा स्क्रीन में देखो, क्योंकि ये एक लाइफ टाइम एक्सपीरियंस है, आप इसको मिस नहीं करना चाहोगे। जब FILM अनाउंस हुआ था तो मेरे मन में एक डर था कि हमारे इंडिया के पास टॉप गन जैसा बजट नहीं है, जैसे टॉम क्रूज़ का टॉप गन, टॉप गन में भी आप देख लीजिए वहाँ पे एरियल एक्शन जो था कमाल का दिखाया गया था, वहाँ पे बहुत बजट भी लगता है, वीएफएक्स और सीजीआई में अच्छा खासा फूका जाता है, लेकिन यहाँ पे हमारे सामने वो बजट भी नहीं है, उसका एट परसेंट भी बजट नहीं है, तो इस बजट में एरियल एक्शन कैसे होगा? और ये एक फ्रेंचाइजी भी होने वाला है आगे जाके, तो कैसे होने वाला है, एरियल एक्शन कैसे करेगा, वीएफएक्स कैसे होगा, सीजीआई कैसे होगा, इसको लेके मेरे मन में एक डाउट था कि कैसे होगा, मतलब ख़राब प्रोडक्ट नहीं चाहिए, वो जब बजट में जितना भी कॉम्प्रोमाइज़ करो। लेकिन जब मैंने FILM देखा तो मैं आपको बोलना चाहूँगा बजट मतलब यहाँ पे आपको लगेगा कि तीन हज़ार दो हज़ार करोड़, मतलब टॉप गन फ्रेंचाइज के जैसा ही बजट, मतलब इतना अच्छा विजुअल्स, इतना अच्छा वीएफएक्स, मतलब एक भी जगह आपको समझ में नहीं आएगा कि यहाँ पे सीजीआई का यूज़ किया गया है या फिर कोई ग्रीन स्क्रीन का, भाई ब्लू स्क्रीन का एसएफएक्स, कुछ आपको समझ में नहीं आएगा, इतना अच्छी तरीके से पूरा किया गया है। और ख़ास करके यहाँ पे ट्रेलर जैसा लग रहा था कि एक out and out action film होने वाला है, जैसे Siddharth Anand की आप पहले जितने भी सारे FILM ले लीजिए, बैंग बैंग बोलिए, वार बोलिए, पठान बोलिए, सब एक out and out action film है। लेकिन यहाँ पे एक्शन के साथ साथ जो है कैरेक्टर डेवलपमेंट और इमोशन के ऊपर भी बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है। जी हाँ, और यहाँ पे जैसा हमको देख के लग रहा था ट्रेलर में कि टोटली पाकिस्तान बैशिंग के ऊपर होने वाला है, तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे पाकिस्तान बैशिंग से भी छोड़ के मैंने जो पहले बोला कैरेक्टर्स के डेप्थ, कैरेक्टर्स के जो अपने आप का story, personal story, revenge drama, तो बहुत सारे चीज़ों को यहाँ पे दिया गया है। और देश के लिए जो मतलब मर जाने का, मर मिटने का जो वादा है वो सब कुछ यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से किया गया है। और HrithikRoshan के बारे में क्या बताऊँ, HrithikRoshan, DeepikaPadukone, Anil Kapoor सब एकदम एक्सीलेंट है। HrithikRoshan कुछ कुछ सीन में अपनी आंखों से ऐसे एक्सप्रेशन देता है, अपनी आंखों से ऐसे बात करता है, आपको लगेगा कि ये एक्टर जो है इसके अंदर इतना पोटेंशियल है, लेकिन ये बंदा इतना कम FILM में करता है, इसका जो स्टारडम है वो धीरे धीरे मतलब इतना कम FILM में क्यों, आपके पास इतना पोटेंशियल है, आप कॉमर्शियल FILM बोलिए, आर्ट FILM बोलिए, सब FILM में आप एक्सप्रेशन दे के ही पूरे एक्टिंग का एट्टी परसेंट कम कर सकता हो। उसके आइज़ में बोलिए जब इमोशनल सीन्स आता है, जब मतलब कोई हार्ट पीस डायलॉग डिलीवरी होता है, सब कुछ में वो एक्सीलेंट है, फिर भी इतना कम FILM करता है, मुझे पता नहीं क्यों। तो फिर जो भी हो यहाँ पे भी उसका काम कमाल का है। Anil Kapoor भी बहुत अच्छा है, DeepikaPadukone भी बहुत अच्छा। सबसे अच्छा मुझे जो Siddharth Anand की FILM में लगता है, उसका कोई भी आप FILM उठा लीजिए, गाना बीच में ऐसे जोर ज़बरदस्ती घुसाया नहीं जाता है। हाँ, एक दो गाना होता है, बस वही एक दो गाना। पठान में भी आप देख लीजिए बेशरम रंग था और वही झूमे जो पठान, यहाँ पे भी सेम दो ही गाना है और लास्ट में एक गाना जैसे होता है। कहानी बहुत ही सिंपल है, लेकिन इसका स्क्रीन पर इसका एडिटिंग बहुत ही अच्छा है। जिस तरीके से एडिटिंग किया गया है, स्क्रीन पर जिस तरीके से लिखा गया है, एक सिंपल सा स्टोरी को भी जैसे हमारे सामने नरेट किया गया है, मुझे बहुत अच्छा लगा। खास तरीके से जो इंटरवल पॉइंट आता है या फिर इंटरवल पॉइंट के बाद जैसे मूवी टोन शिफ्ट करता है या फिर जो ट्रीटमेंट लेता है, और पहले बीस पच्चीस मिनट जैसे पूरा टीम को हमारे सामने पूरा टीम का बॉन्डिंग को डेवलप किया गया है, हर एक कैरेक्टर को डेवलप किया गया है, उसके बीच का रिश्ता का जो डेवलप किया गया है और ऋतिक का जो बैक स्टोरी भी दिखाया गया है वो भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मतलब यहाँ पे इमोशंस और जो है ह्यूमन का जो साइकोलॉजी होता है, बहुत सारी चीज़ों के ऊपर यहाँ पे डेप्थ किया दिया गया है। और खास करके मुझे एक चीज़ अच्छा लगा, हाँ कुछ कुछ चीज़ थोड़ा बहुत मतलब प्रेडिक्टेबल है, आप जानते हैं क्या होने वाला है, क्या हो सकता है। और एक्शन जो हैंड टू हैंड कॉम्बैट था और एक जो डॉग फाइट था ऊपर जो प्लेन में, वो मतलब टॉप गन में भी मैं देखा था, वहाँ पे भी थोड़ा थोड़ा फॉल्ट था, मतलब थोड़ा थोड़ा फ्लॉस तो था ही, यहाँ पे भी फ्लॉज है लेकिन फिर भी यहाँ पे कमाल का है। जैसे Siddharth Anand ने पहले भी अनाउंस किया था Fighter एक फ्रेंचाइज होने वाला है, एक एरियल एक्शन फ्रेंचाइज होने वाला है टॉप गन के ही तरह। तो यहाँ पे आपको Fighter 2 भी देखने को मिलेगा, 3 भी देखने को मिलेगा अगर ये Fighter अच्छा हुआ। और यहाँ पे सेकंड डे में जो जाम लिया गया है, पहले दिन का कलेक्शन मैंने देखा 24.6 करोड़ था नेट, और जो सेकंड डे में जो 143% का जाम लिया गया है, ये तो मतलब लॉन्ग रन का ही खिलाड़ी है। और अगर आपका कोई दोस्त बोले कि चल छोटा स्क्रीन में देखते हैं, चल जाके कम पैसे बचाने के लिए छोटा स्क्रीन में देख लेते हैं, तो उस दोस्त का बात मत सुनना, बिल्कुल आप जाइए P V R I max या फिर आईनॉक्स में जाके बड़े स्क्रीन में ये मूवी एंजॉय कीजिए। थ्री डी में पूरा पक्का ये थिएट्रिकल एक्सपीरियंस का मटेरियल है और ये पक्का एकदम लास्ट स्क्रीन का एक्सपीरियंस का मटेरियल है। तो जाइए इस मूवी को देख के आइए।